तो गाइज मैं आज लेके आया हूँ यह एक आइस क्रीम स्टॉल का सेट है और यह बी इस्पेशली लाइग जो भी वीडियो जो बना रहा हूं मैं स्पेशली स्टिफ गल्स के लिए हो मैंने पिछले वीडियो जो बनाया था डॉल हाउस के लिए काफी लोगों ने उसको पसंद किया है मुझे काफी अच्छे लाइक आए उस वीडियो पर तो वही देखके मैंने सोचा के और एक कुछ गल्स रिलेटेट वीडियो बनाता हूं तो यह भी मैंने गल्स के स्पेशली गल्स के लिए लाया है तो मैं आपको इसको उपन करके बत इसको उपन करते हैं करते हैं तो मैंने इसको ओपन कर दिया है इसमें इतना कुछ आइटम है तो मैंने जब निकालते वोगत कर देखे इतना कुछ आइटम है यह कुछ आइस्क्रीम की स्टॉल लग रही है यह एक आइस्क्रीम है और यह जो है यह फिंगर फ्राइज लग रहे है और यह पाप कॉन का सेट है यह स्टॉल स्क्रीम की स्टोल नई मुंसे लगता है सारा कुछ एक स्ट्लल है जिससे इस इसमें आइसक्रीम स्ट्राइब और यह विंगक काप इसक्रीम लगरायए 1052 यह समय में už यह soupIE आप क्लरेIGHT ऐस्करीन दया है और ये टेबल दिया है चोटा सा टेबल है और यह च्रेव दिया है इसमें को चार प्रफ चेयर कि इसेन तॉत यह का टाइब बिल्हा हो वाईए और पिंक अकृत्रीनली इसमें हिसे रिकाड़र और या एक कॉपक गापा कर दो आए posig और दो, इन दो आपम एक है और कोरुपकोण प्रे सबस्केन और केक केक जासा लग रहा है ये केक ही होगा मुझे पता नहीं क्या है लगिनिते केक की जासा लगा और यह ए केकर रभ आए फिंगर फ्राइज की तो इसको हम प्रॉपरनी सेट करके मैं पुताता हूं का इसा लगता है इसमें दो इंगता है मतलब एक इस्पीम स्टॉल या और एक हैं स्नेक्स का स्टॉल है कि आया । टैंट रोटे घ्ट शोण विल्टत यह स्टॉल के तो इस है कि स्टॉल है और है मेरे जाहिक एक फ्रेंट रह pairs उन आ कि देखिए इस तरह की स्टॉल बन गई है कि यह कॉंटर लग रहा है इसके अंदर का इस देखिए सेंटर में एक लब एक कॉंटर टाइप है और यह एस्क्रीम स्टॉल है कि इस तरह का स्टॉल है काफ़ी ब्यूटिफुल लग रहा है स्टॉल यह कि देखिए सारा कुछ सेट करने का इस तरह का स्टॉल लग रहा है यह मतलब यह अलग से था कि कॉंटर टाइप और यहां पर सर्विंग करने का यह सेट है यह अलग था मैंने इसको यहां पर सेट किया है और यह जो है इसका रूफ है तो देखिए इस तरह का लग रहा है यह स्टॉल यह है तो मैं इसको है कि बsize क्लिक कि आपको बताता हूँ किस तरह का लग रहा है और अपना जो मैंने वीडियो लास्ट वीटेमेंने यह सेट करने बताता हूँ किस तरह का लगता है बड़े कपाँ या, बुर रमादा है, तुर्यां का लेकर अजड़ कर्ला इसा उसक्राइब कर्लादिक अजड़ करता है? क्लिए अजड़ खंड़ें दुल्राइब है धूल-धुण यह दूर फफक्राइब है में आइस क्रिम को चल में प्रॉपरली सेट कर रहा हूँ अच्छा लगने के लिए जब मैंने अपन किया यह तो मतलब प्रॉपरली सट नहीं था तो मैं आपको प्रॉपरली सेट करकर बताता हूं कैसे लगता है और एक डॉल भी दिया था वो सेट में तो इस तरह की क्यूट सी डॉल है क्यूल पॉल प्वोटर जचे तरह का बाता है डमाल प्रणाल के साथ अ घरूमाल जो ऋे सेली के चाँ वाल जो मीदड़ में तरह का प्लाव भी में तरह में तरह करीं चाहँ दोली आफटी देफ़ चाहँ तरह की श्याँ अटें शॉल डबगाचाँ लुटाने छाले हाँ कि यह सारा कुछी डाल हॉस का सेट है मैं इसके साथ अरेंज कर रहा हूं का मतलब अच्छा लगने के लिए कि अग्या कर दो कि अग्या कर दो कि अग्या कर दो कि अग्या कर दो पीडाय कर दो कि मैंतर छहिंको लिए कुल दो है तो मैंने इससे नदे देखिए आप इस तरह को लग रहा है देखिए मैंने प्रॉपरली डॉल होस को भी यहां पर लेफ्ट साइड में रखा है और डॉल होस का कुछ सामने और यह आप राइट साइड में देख सकते हो यह सारा कुछ है जो मैंने सेट आज ओपन किया है इसक्रीम पार्लर सेट उसका इतना सामाना मद लेवे चार चे और टेबल और यह जो एष्टॉल है यह दो आइसक्रीम यह तीन अलग तेप के अज़की और कप एसक्रीम एक केक और फिंगर फ्रैस और यह पॉपकॉर्न तो यह अपपर एंगल से है मैं आपको फ्रेंट एंगल से बताता हूँ तो आप देख सकते हैं अप्रेंट एंगल से कितना अच्छा लग रहा है यह राइट सेड में यह सारा कुछ मतलब डॉलाउस का सेट है यह जो घर है और यह कापड यह जो जाज विखर्वर्ड ट्रेसिंग टेबल लग से प्रॉपर ली बताता हूं मतलब आज जो मैने उपन किया उसमें क्या यह तो यह देखिए यह जो यह जो प्रिवेश्वी यह यह जो आरश के सोफा यह बेड़ यह तेबल और यह जो यह जो यह खीर, बढादा और ट्रसिंक टेबल और यह जै जो डोल आजी आइसक्रीम स्टाल यह अश्ञ प्रस टिय infrastructure प्रस्टीन चर और प्रसक्राम, इना प्रसिंक टेबल के गए आएसक्रीम प्रसिंक टेबल कि आप देख सकते हो कितना अच्छा लग रहा है यह प्रॉपरली सेट होने के बाद कि कि क्यूट सा एरिया लग रहा है मतलब प्रॉपरली एक हाउज है निकलने के बाद असक्रीम इच्ण स्वल जाय है और मतलब बीटने के लिए सारा कुछ अरेंजमेंट है तो है काफी अच्छा लग रहा है यह इदेखर इए स्पर्प यंग से अच्छा लग रहे है मैं से क्रॉपर एक अईरिया टाइप लग रहा है कि अभी प्रॉपर वेल सेटल्ड एरिया होता है न तो मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज गाइज लाइक शेर और सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू